एक व्यक्ति जिसका नाम मोहन होता है, वह दिल्ली में अपनी पत्नी और चार बच्चों के साथ अपनी ज़िंदगी हँसी खुशी गुजार रहा था। मोहन एक फैक्ट्री में काम कर रहा था, जिससे उसका गुजारा अच्छे से हो जा रहा था। एक दिन गाँव में रहने वाली मोहन की बड़ी बहन का फोन आता है और वो कहती है, भैया मेरा बेटा राजू कोई भी काम धाम नहीं करता, इधर उधर दिन भर आवारा गर्दी करते फिरता है, उसे भी अपने पास बुला लो, कोई काम धंधा लगवा दोगे तो शायद मेरे भी दिन बदल जाएँगे। इस पर मोहन कहता है, दीदी तुम बिल्कुल भी फिक्र मत करो। कुछ समय बाद मोहन अपने भांजे राजू को दिल्ली बुला लेता है और उसे एक कंपनी में नौकरी पर लगवा देता है। इधर राजू काम पर जाने लगता है तो मोहन को लगता है कि अब शायद उसकी बहन के दिन भी बदल जाएँगे। कुछ दिनों तक तो सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था, लेकिन एक दिन जब मोहन अपनी फैक्ट्री से वापस घर आता है तो देखता है कि घर के दरवाजे पे ताला बंद है। घर पर ना तो उसकी पत्नी और ना ही उसके बच्चे हैं और ना ही उसका भांजा राजू ही उसे कहीं दिखाई देता है। वह उन लोगों का इंतजार करने लगता है, फोन भी लगाता है तो दोनों का फोन बंद आता है। जब रात काफ़ी हो जाती है तब मोहन घर का ताला तोड़ता है और घर के अंदर जाता है। अंदर टेबल पर एक पर्चा पड़ा होता है जिसे पढ़ते पढ़ते मोहन रोने लगता है और खुद से कहने लगता है, अरे गद्दार, तूने मेरे साथ ऐसा कर दिया कि मैं किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहा। क्या लिखा था उस खत में? कहाँ गए उसके बीवी बच्चे? उसके भांजे राजू ने ऐसा क्या किया था? ये जानेंगे आज की सच्ची कहानी में। लेकिन उससे पहले आदाब, नमस्कार, BADLEGA BHARAT पर क्राइम स्टोरी देख रहे हैं आप। आज की सच्ची कहानी है बिहार प्रदेश के बांका जिले के रहने वाले मोहन की। मोहन दिल्ली में अपने परिवार के साथ रहता था। बहन के कहने पर भांजे को भी दिल्ली बुलाकर एक कंपनी में काम दिलवा दिया। मोहन का भांजा राजू भी उनके साथ ही रहने लगा। उसकी मामी सुमन अक्सर राजू को छेड़ते रहती, हंसी मजाक करते रहती थी, क्योंकि मोहन का सगा भांजा था राजू, इसीलिए मोहन कभी बुरा नहीं मानता था। कुछ वक्त बीतने के बाद एक दिन राजू की काम से पहले ही छुट्टी हो जाती है। इस दौरान उसके मामा अभी अपनी कंपनी में ही होते हैं। वह घर का दरवाज़ा खोलकर अंदर जाता है, तभी उसकी मामी सुमन बाथरूम से नहाकर निकलती है। भीगे बदन में मामी को देखते ही राजू मदहोश हो जाता है और कहता है कि वाह मामी, आप तो वाकई में खूबसूरत हैं, कौन कहेगा कि आप चार बच्चों की मां हैं। इस पर सुमन राजू के करीब आकर उसकी आंखों में आंखें डालकर शरारत से पूछती है कि अच्छा, ऐसा क्या है मुझ में? इस पर राजू कई कदम पीछे हट जाता है। वहीं सुमन जल्दी से उसके करीब पहुंचने के चक्कर में अपना संतुलन खो देती है और फिसल कर गिरने ही वाली होती है कि राजू उसे अपनी बाहों में थाम लेता है। जैसे ही दोनों का जिस्म एक दूसरे के संपर्क में आता है तो दोनों की सांसें तेज तेज चलने लगती हैं।
सुमन के रग रग में जैसे तूफान उठने लगता है। वहीं राजू की हालत भी ऐसी ही थी। पहली बार किसी स्त्री के देह से उसका संपर्क हुआ था। खैर, जल्दी से दोनों एक दूसरे से अलग हुए। इसके बाद रात हो जाती है, मोहन भी अपना काम करके लौट चुका होता है। खाना पीना करके सब सोने चले जाते हैं। इधर राजू बिस्तर पर जाता है तो उसको नींद नहीं आती। उसकी आंखों के सामने उसकी मामी सुमन का चेहरा ही बार बार नजर आता है। उधर सुमन तो सोई थी मोहन के साथ, लेकिन अपने ख्यालों से राजू को अलग नहीं कर पा रही थी। खैर, रात बीतती है और राजू उस दिन पहले ही काम पर निकल जाता है। अपना खाना भी नहीं ले जाता, वो अपनी कंपनी में भी नहीं जाता। इधर सुमन ये सोचकर परेशान थी कि कहीं राजू कल वाली बात से नाराज तो नहीं हो गया। बहरहाल राजू शाम होने से पहले घर पहुंच जाता है। उसे देखते ही सुमन पूछती है कि कहाँ थे अभी तक, खाना क्यों नहीं लेकर गए। इस पर राजू गुमसुम खड़ा रहता है। सुमन जैसे ही कुछ कहने के लिए राजू के करीब आती है, राजू उसे खींचकर अपने सीने से लगा लेता है। राजू के आगोश में सुमन निहाल हो जाती है। उसने उसकी गिरफ्त से छूटने की जरा भी कोशिश नहीं किया। फिर तो ये रोज का किस्सा ही हो गया। राजू और सुमन मौका मिलते ही एक दूसरे में समा जाते थे। इधर जिस कंपनी में मोहन ने राजू को काम पर लगवाया था, उसके मालिक का एक दिन मोहन के पास फोन आता है कि क्या बात है मोहन, आजकल तुम्हारा भांजा राजू काम पर नहीं आ रहा है, कहीं गांव तो नहीं चला गया। इस पर मोहन हैरान हो जाता है और कहता है कि नहीं साहब, वह तो रोज ही घर से काम करने के लिए निकलता है। इस पर कंपनी का मालिक कहता है कि वो पिछले कई दिनों से नहीं आ रहा है। मोहन राजू के मालिक से कहता है कि ठीक है साहब, आज घर पर जाकर उससे पूछकर बताता हूं कि वह काम पर क्यों नहीं जा रहा है। मोहन ये सोचकर परेशान हो जाता है कि अगर राजू काम पर नहीं जाता तो फिर कहाँ जाता है। ड्यूटी खत्म होने के बाद जब वो शाम को घर पहुंचता है तो घर के दरवाजे पर उसे ताला लटकता हुआ मिलता है। वह सोचता है कि हो सकता है कि उसके पत्नी और बच्चे कहीं घूमने गए हों, थोड़ा इंतज़ार कर लेता हूं। कुछ देर बाद अपनी पत्नी सुमन को मोहन फ़ोन लगाता है तो उसका फ़ोन बंद मिलता है। फिर वो राजू को फ़ोन लगाता है तो उसका भी फ़ोन स्विच ऑफ होता है। मोहन का ये इंतज़ार जब काफ़ी लंबा हो जाता है तो घर का ताला तोड़कर अंदर घुसता है। एक टेबल पर उसे एक पर्चा मिलता है जिसमें लिखा होता है कि मैं और राजू एक दूसरे से प्यार करते हैं, हम दोनों और बच्चे आपकी ज़िंदगी से बहुत दूर जा रहे हैं, हमें खोजने की कोशिश मत करना, हम दोनों लोग दिल्ली छोड़कर पुणे जा रहे हैं। मोहन को बहुत बड़ा आघात लगता है कि मेरा सगा भांजा और मेरी बीबी मुझसे इतना बड़ा विश्वासघात करेंगे, मैंने तो ये सोचा ही नहीं था।
खैर, वक्त काफ़ी बीत गया। राजू का पुणे में कोई काम नहीं लग पाता है तो बिहार के बांका जिले के अमरपुर में किराए पर कमरा लेकर रहने लगता है। इधर मोहन भी उसकी तलाश में ही जुटा होता है। जैसे ही मोहन को यह खबर मिलती है कि उसकी बीवी और भांजा बांका जिले में है तो बगैर देर किए हुए वहां पहुंच जाता है। उस दिन तारीख होती है 23 अगस्त 2024। मोहन बिहार के बांका जिले में उस घर पर पहुंच जाता है जहां पर सुमन, राजू और उसके बच्चे होते हैं। मोहन इसके बाद हंगामा करने लगता है। हंगामा सुनते ही आसपास के लोगों की भीड़ जुट जाती है। इस पर सुमन कहती है कि चले जाओ यहां से, अब मैं तुम्हारे साथ नहीं रहना चाहती। इस पर मोहन पुलिस को फोन करके मौके पर बुला लेता है। पुलिस मौके पर पहुंचती है और पूछती है कि क्या चल रहा है यहां पर। तभी पुलिस के सामने मोहन अपने भांजे राजू से कहता है कि अरे आस्तीन के सांप, तुझे क्या मैंने यही दिन देखने के लिए अपने पास बुलाया था? इस पर बीच में ही सुमन आकर कहती है, बस अब और नहीं, अब यही मेरा सब कुछ है, तुम कुछ भी नहीं, चले जाओ यहां से। मौके पर पहुंचे पुलिस वालों को भी जब कुछ समझ में नहीं आता तो वो सभी को लेकर अमरपुर थाना पर पहुंचते हैं। थाने पर मौजूद इंस्पेक्टर पंकज कुमार झा पूछते हैं कि क्या मामला है, क्यों लड़ झगड़ रहे हो तुम लोग? इस पर मोहन कहता है कि साहब, ये आस्तीन का सांप मेरा भांजा राजू है, मैं दिल्ली में रहकर नौकरी करता हूँ, मेरे चार बच्चे हैं और मेरी पत्नी सुमन मेरे साथ ही रहती थी। एक दिन मेरी बहन का फोन आया कि तुम्हारा भांजा बेकार घूम रहा है, उसे भी अपने पास बुलाकर कोई काम काज दिलवा दो। मैंने इसे काम दिलवाया और ये मेरे ही बीवी बच्चों को लेकर फरार हो गया। पुलिस सभी से अलग अलग पूछताछ करती है। पुलिस वाले जब सुमन से पूछते हैं कि बताओ तुम क्या चाहती हो, इस पर सुमन कहती है कि मैं अपने भांजे राजू के साथ ही रहूंगी, अब वही मेरा सब कुछ है। अगर मेरे पहले वाले पति को मेरे बच्चे चाहिए तो वो उन्हें ले जा सकता है, लेकिन मैं अब उसके साथ नहीं जाने वाली। ये सुनकर पुलिस वालों का माथा घूम जाता है। इस मामले में पुलिस अब जांच कर विधिक कार्रवाई करने की बात कह रही है। खैर, देखा आपने कैसे एक औरत आशिकी के चक्कर में पहले तो अपने पति को धोखा देती है और फिर अपने सगे भांजे से इश्क कर बैठती है और घर छोड़कर फरार हो जाती है। यही नहीं, आखिर में अपने वासना के आगे अपने बच्चों की कुर्बानी भी देने के लिए वो तैयार हो जाती है। आज की कहानी हमें बहुत कुछ सिखाती है। हमें सावधान रहने की ज़रूरत है क्योंकि ख़तरा कहीं भी और कभी भी हो सकता है। आज की कहानी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और फेसबुक पेज पर अगर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक या फॉलो ज़रूर करें। अपराधों की ऐसी अनकही और सच्ची दास्तान देखने और सुनने के लिए देखते रहिए BADLEGA Bharat. जय हिंद।